वेलकम तो माई यूटीब चैनल आईटीटेट आईटीटेट के प्रेटफार्म से में एक बार पर आपके सामने एक आईए वीडियो के साथ हाजिर हूँ और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Facebook अकाउंट की primary location कैसे मालूम कर सकते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि Facebook की monetization policy के बाद Facebook ने कुछ SM वाले के रिश्म में monetization eligible नहीं की तो आपको कैसे पता होगा कि आपका page या आपका Facebook account किस location पर active है तो चलते हैं मुबाइल की screen पर मैं step by step आपको सारी setting बताऊंगा और आप हमारे इस वीडियो को आलाजमी एंड तक देगे क्योंकि अगर आप एंड तक नहीं देखेंगे तो आपको setting का कुछ पता नहीं चलेगा और अगर आप हमारे YouTube चनल आइटी टेट पर नहीं है तो हमारे चनल को लाजमी सबस्क्राइब करें और हमारे Facebook पेज को भी फालो करें तो चलते हैं मुबाइल की screen पर तो दोस्तों सबसे पहले आपने Facebook की setting में जाना है यहां उपर आपको right corner पर setting का option मिलेगा उस पर click कर लेना है जैसे ही click करेंगे तो कुछ इस तरह का interface आएगा नीचे आना है आपको यहाँ your information की section में आना है यह access your information पर click कर लेना है click करने के बाद continue पर click कर लेना है जैसे continue करेंगे तो उसके बाद आपको 2 second तक wait करना है जैसे ही wait करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरह का interface open हो जाएगा नीचे आना है यहां आपने logged information में जाना है जैसे logged information में जाएगे तो आपको यह location और primary location का option मिलेगा उस पर click कर लेना है तो उससे आपको पता चल जाएगा कि आपका facebook account या page किस location पर activate इस तरह आप देख सकते हैं मेरा पाकिस्तान में इस तरह आप भी अपने location चेक कर सकते हैं तो यह थी आज की हमारी वीडियो मिलते हैं next वीडियो में अल्ला आफ़िस